Welcome to mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आप लोग से वादा किया था कि एग्जाम के टाइम में फ्रेंड्स मैं Master video आप लोग को प्रोवाइड कराऊंगा, तो ये मैं Master video लेकर के आया हूं और आप लोग के डिमांड पे फ्रेंड्स यह अर्थशास्त्र का Master video है, ये पहला Master video है, ठीक है फ्रेंड्स। इसमें टोटल पचास प्रश्न देखेंगे जो बिल्कुल एग्जाम बेस्ड है फ्रेंड्स। क्वेश्चन के लेवल बहुत ही अच्छा है, बिल्कुल एग्जाम बेस्ड है, इसलिए पूरा प्रैक्टिस सेट आप लोग जरूर देखिएगा। रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और इसका फ्रेंड्स मैं आपका PDF बना करके अपनी वेबसाइट पर डाल दूंगा। मेरे वेबसाइट पर जा करके जब मन चाहे फ्रेंड्स आप इस पर आराम से आप पढ़ सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं। मेरा वेबसाइट का नाम आप लोग को पता होगा फ्रेंड्स, GK mastermind dot com है। गूगल में सर्च करिएगा तो मिल जाएगा फ्रेंड्स, और नहीं तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक दिया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं फ्रेंड्स। अब मैं आपको बीच बीच में Master video ही प्रोवाइड करता चलूंगा, प्रत्येक दिन एक Master video, और हर एक विषय का मैं सेपरेट करूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। और सभी का क्वेश्चन का लेवल बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन फ्रेंड्स देखिए, मैं अपनी तरफ से पूरी आप लोग को जितना ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट और Master video प्रोवाइड कराऊंगा, लेकिन फ्रेंड्स आपको भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट करके जाना है, क्योंकि फ्रेंड्स जीके जीएस अथाह समंदर है, कहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा किसी को नहीं पता है। आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ करके जाइएगा फ्रेंड्स, वही आपके लिए बेटर होगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पुनः रिक्वेस्ट करूंगा फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा। और साढ़े आठ बजे मैं लाइव आता हूँ फ्रेंड्स, तो साढ़े आठ बजे लाइव क्लास में आप लोग सभी जरूर जुड़िएगा। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं अर्थशास्त्र से पचास महत्वपूर्ण प्रश्न। आज का पहला सवाल गेस करते चलेगा फ्रेंड्स। आज का पहला सवाल है, मुद्रा आपूर्ति किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? बहुत अच्छा सवाल है, एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है। तो मुद्रा आपूर्ति किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? तो सवाल नंबर एक का राइट आंसर आप लोग गेस कर लिए होंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, भारतीय रिजर्व बैंक, ठीक है, आरबीआई के द्वारा मुद्रा आपूर्ति नियंत्रित की जाती है। तो सवाल नंबर एक का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए सवाल नंबर दो को देखते हैं। सवाल नंबर दो देखें, कौन सा नियम यह कहता है कि बुरा पैसा संचरण में अच्छा पैसा बाहर आता है? किसका नियम, किस नियम के अनुसार से? बहुत अच्छा सवाल है फ्रेंड्स कि कौन सा नियम यह कहता है बुरा पैसा संचरण में अच्छा पैसा बाहर आता है। सवाल नंबर दो का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ग्रेशम का नियम यह कहता है, ठीक है। किस, कौन सा नियम कहता है? तो ग्रेशम का नियम यह कहता है कि बुरा पैसा संचरण में अच्छा पैसा बाहर आता है। तो सवाल नंबर दो का right answer option number B हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर तीन, सवाल नंबर तीन को देखें। सवाल नंबर तीन आपका है कि ऐसी मुद्रा जिसकी विनिमय दर सरकार द्वारा प्रभावित होती है क्या कहलाती है? सभी चुनिंदा चुनिंदा प्रश्नों का मैं संग्रह क्यों फ्रेंड्स, देखिए वीडियो बनाने में फ्रेंड्स क्वेश्चन टाइप करने में बहुत मेहनत लग जाती है, इसलिए आप लोग वीडियो कम से कम लाइक जरूर करें और दो चार दोस्तों में शेयर बिल्कुल करें, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि जितना मैं मेहनत करता हूँ उतना व्यूज अभी नहीं आ रहा है फ्रेंड्स हमारे वीडियो पर, इसलिए थोड़ा दिल छोटा हो जाता है, मन छोटा हो जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए सवाल नंबर तीन क्या है, कह रहा है आपका कि ऐसी मुद्रा जिसकी विनिमय दर सरकार द्वारा प्रभावित होती है क्या कहलाती है? तीन नंबर सवाल का right answer option number A होगा, प्रबंधित मुद्रा कहलाती है। अच्छा सवाल है, ऐसी मुद्रा जिसकी विनिमय दर सरकार द्वारा प्रभावित होती है क्या कहलाती है? प्रबंधित मुद्रा कहलाती है। सवाल नंबर चार को देखिए। सवाल हाँ फ्रेंड्स, तो सवाल नंबर चार देखिए। सवाल नंबर चार आपका है कि किसी देश में मुद्रा स्फीति की स्थिति में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। ध्यान से देखिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है। किसी देश में मुद्रा स्फीति की स्थिति में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो सवाल नंबर चार का जो राइट आंसर होगा option number C. Option number C जो कथन है जो आपका सही नहीं है, गलत है। पूंजी का अवमूल्यन होता है, नहीं, ये आपका गलत कथन है। बाकी आपका जीवन निर्वाह लागत बढ़ जाती है मुद्रास्फीति की स्थिति में, सही है। मजदूरी की तुलना में लाभ तेजी से बढ़ते हैं, ये भी सही है। देश के निर्यात अधिक प्रतिस्पर्धी हो जाते हैं, ये भी सही है। ऑप्शन नंबर सी चार का करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर पाँच को देखिए। सवाल नंबर पाँच आपका है फ्रेंड्स कि अंत्योदय कार्यक्रम सर्वप्रथम किस राज्य में शुरू किया गया था। सवाल नंबर पाँच का जो राइट आंसर गेस करें तो पाँच का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, राजस्थान में। अंत्योदय कार्यक्रम सर्वप्रथम किस राज्य में शुरू किया गया था? तो सवाल नंबर पाँच का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राजस्थान में। सवाल नंबर छः को देखिए। सवाल नंबर छः है मुद्रा के आंतरिक मूल्य का अर्थ क्या है। मुद्रा का आर्थिक सॉरी मुद्रा के आंतरिक मूल्य का अर्थ क्या है? फटाफट गेस करें फ्रेंड्स। तो सवाल नंबर छह का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, मुद्रा की क्रय शक्ति। मुद्रा के आंतरिक मूल्य का अर्थ क्या होता है? तो मुद्रा की क्रय शक्ति। चलिए अगला सवाल को देते हैं। देखिए इसी तरह से फ्रेंड्स मैं सभी विषय का Master video आपको एग्जाम तक प्रोवाइड कराता रहूंगा प्रत्येक दिन फ्रेंड्स, और साथ साथ में आपका मैराथन वीडियो और लाइव क्लास भी लेता रहूंगा। करंट अफेयर्स का भी मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूँ, मैथ का भी प्रोवाइड करा रहा हूँ, यानी जो सिलेबस है बिहार पुलिस का फ्रेंड्स उसके हिसाब से मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ फ्रेंड्स। आप लोग भी अपनी तरफ से हमारे चैनल से पढ़ें और दूसरे चैनल से भी पढ़ें, बुक से पढ़ें, सभी तरह से पढ़ें। चलिए सवाल नंबर सात है क्या, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? सवाल नंबर सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, समाविष्ट आर्थिक वृद्धि। ठीक है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का जो मुख्य उद्देश्य है समाविष्ट आर्थिक वृद्धि। बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है सवाल आपको पूछ दिया जाए। सवाल नंबर बारह को देखें। सवाल नंबर बारह आपका कि स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध किसके विकास से है? आठ नंबर सवाल का राइट आंसर किससे हो जाएगा फ्रेंड्स? राजमार्ग से। Option number C correct answer होगा। सवाल नंबर नौ को देखिए। सवाल नंबर नौ है कि समाजवादी अर्थव्यवस्था का जनक किसे माना जाता है? ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। तो समाजवादी अर्थव्यवस्था का जनक किसे माना जाता है? तो कार्ल मार्क्स को माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। कार्ल मार्क्स जिन्होंने दास कैपिटल नामक बुक लिखा था फ्रेंड्स, याद रखिएगा। लेनिन के बारे में आप लोग को पता होगा, लेनिन है जो बोल्शेविक क्रांति रूस में हुआ था 1917 में फ्रेंड्स, उसके नेता था। लेनिन की मृत्यु भी कभी कभी पूछा जाता कब हुआ था, तो 1924 ईस्वी में लेनिन की मृत्यु हुई थी। एडम स्मिथ को क्या अर्थशास्त्र का पिता कहा जाता है? आधुनिक अर्थशास्त्र का पिता एडम स्मिथ को कहा जाता है। बहुत बार बताया हूँ फ्रेंड्स, जिन्होंने आपका वेल्थ ऑफ नेशन किताब लिखा है, वेल्थ ऑफ नेशन का लेखक कौन है? तो एडम स्मिथ है। चलिए यहाँ सवाल क्या था आपका कि समाजवादी अर्थव्यवस्था का जनक किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। चलिए सवाल नंबर दस को देखते हैं। सवाल नंबर दस आप लोग के सामने है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसे कहा जाता है? बहुत अच्छा सवाल है फ्रेंड्स, गेस करें।
भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसे कहा जाता है? तो आपको डॉक्टर मनमोहन सिंह को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए सवाल नंबर ग्यारह को देखते हैं कि बैंकिंग निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के अंतर्गत आती है? बैंकिंग किसके अंतर्गत आती है? फटाफट गेस करें फ्रेंड्स, आप लोग गेस कर लिए होंगे। तो ग्यारह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तृतीय क्षेत्र के अंदर आते हैं, ठीक है, तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आपका बैंकिंग आता है, याद रखिएगा। प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत कृषि आता है, फिर सबको पता होगा, ठीक है। तो ये तीनों क्षेत्र का कॉन्सेप्ट आप लोग क्लियर रखिएगा। जैसे आपका तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत बैंकिंग हो गया, ठीक है फ्रेंड्स, ये सब याद रखिएगा। तो चलिए सवाल नंबर ग्यारह का जो राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। और अगला सवाल को लेते हैं बारह नंबर सवाल। बारह नंबर सवाल आपका कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का प्रतीक चिन्ह क्या है? बहुत अच्छा सवाल है फ्रेंड्स, गेस करें राइट आंसर क्या होगा। जो आपका आरबीआई है, ठीक है, आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जिसे क्या कहा जाता है फ्रेंड्स, बैंकों का बैंक भी कहा जाता है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के प्रतीक चिन्ह क्या है? बारह नंबर सवाल का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी। देखिएगा, ताड़ के वृक्ष के सामने एक बाघ, ताड़ के वृक्ष के सामने एक बाघ, यही है जो आपका आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का प्रतीक चिन्ह है। तो सवाल नंबर बारह का right answer option number C हो गया। सवाल नंबर तेरह को देखें, सवाल नंबर तेरह है, जब सीमांत उपयोगिता शून्य हो तब कुल उपयोगिता होती है। बहुत अच्छा सवाल है, ये भी बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है, इकोनॉमिक्स का बहुत टॉप मोस्ट वीवीआई सवाल है तेरह का, कि जब सीमांत उपयोगिता शून्य हो तो कुल उपयोगिता क्या होती है। सवाल नंबर तेरह का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, अधिकतम होती है। याद कर ले फ्रेंड्स, हो सकता है प्रश्न आपका पूछ दिया जाए कि जब सीमांत उपयोगिता शून्य हो तब कुल उपयोगिता क्या होता है, अधिकतम होती है। सवाल नंबर चौदह को देखें, सवाल नंबर चौदह है कि गिल गिल्ट एड, ठीक है, गिल गिल्ट एज्ड बाजार किससे संबंधित है? गिल्ट एज्ड बाजार किससे संबंधित है? चौदह नंबर सवाल का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, सरकारी प्रतिभूतियां से संबंधित है। चौदह का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, gilt edged बाजार किससे संबंधित है, तो option number C correct answer होगा। सवाल नंबर पंद्रह को देखें, सवाल नंबर पंद्रह आपका है फ्रेंड्स कि इंपीरियल बैंक की स्थापना कब की गई थी। सवाल नंबर पंद्रह, इंपीरियल बैंक की स्थापना कब की गई थी, इसमें थोड़ा मैं डिस्क्राइब करके बताऊंगा फ्रेंड्स, बहुत अच्छा इसमें जीके बन रहा है और सभी इंपॉर्टेंट बन रहा है। तो कह रहा है इंपीरियल बैंक की स्थापना कब की गई थी, तो सवाल नंबर पंद्रह का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स गेस करें तो पंद्रह का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। क्या उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में इंपीरियल बैंक की स्थापना की गई थी। अब इसके बारे में डिटेल देख ले फ्रेंड्स, सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए सत्ताईस जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को bank of Bengal, bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास, तीनों याद रखिएगा, तीनों को मिला दिया गया और इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई, ठीक है। कौन कौन बैंक मिला कर करके, तो bank of Bengal, bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास, तीनों को मिला करके 27 जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को आपको इंपीरियल बैंक की स्थापना हुई। उसके बाद में देखिए प्रश्न पूछा जाता है कि स्टेट बैंक का पुराना नाम क्या है? तो यही जो इंपीरियल बैंक है वो स्टेट बैंक का पुराना नाम है। जैसे देखिए स्टेट बैंक का पुराना नाम इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया है, ठीक है। अब देखिए 1 जुलाई 1955 को इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया भारतीय स्टेट बैंक बन गया। यानी जो पहले इंपीरियल बैंक था वो आपका 1 जुलाई 1955 को कौन सा बैंक बन गया? तो भारतीय state of bank state bank of India बन गया। अर्थात स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई? तो 1 जुलाई 1955 को, ये भी याद रखिएगा। तो इसमें बहुत सारा सवाल बना, एक बार मैं पुनः रिपीट करूंगा फ्रेंड्स, थोड़ा सा वक्त दीजिएगा क्योंकि पास आपके पास समय बहुत कम है और अच्छी तरह से पढ़ें। तो यहाँ देखिए क्या सवाल था कि इंपीरियल बैंक की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। आपका कितना? तो 27 जनवरी 1921 में आपका स्थापना हुआ इंपीरियल बैंक का। कौन कौन बैंक, बैंक मिला करके? तो bank of Bengal, bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास को मिला करके बना। और यही फ्रेंड्स आपका जो इंपीरियल बैंक है वही आगे आगे चल करके कौन सा बैंक बना फ्रेंड्स आपका? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना भी पूछा जाता है तो 1 जुलाई 1955 याद रखिएगा। सवाल नंबर 16 को देखिए, वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? अभी मैंने जिक्र किया था वेल्थ ऑफ नेशंस का पुस्तक के लेखक कौन है फ्रेंड्स? तो option number C Adam Smith, जिसे अर्थशास्त्र का पिता कहा जाता है। चलिए सवाल नंबर 17 को देखिए। अगला है कि भारत में वैट, वैट का अर्थात क्या हुआ? मूल्यवर्धित कर। वैट मतलब मूल्यवर्धित कर को लागू करने वाला प्रथम राज्य कौन है? तो सवाल नंबर 17 का राइट आंसर होगा friends option number A Haryana. बहुत अच्छा सवाल है, पूरा आशा है फ्रेंड्स कि आपको एग्जाम में पूछा जाए कि भारत में वैट को लागू करने वाला प्रथम राज्य कौन है, तो हरियाणा है। अगला सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स, राजा चलैया समिति का संबंध किससे है? गेस करिए फटाफट। सवाल नंबर 18 का राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कर सुधार से है, ठीक है। इसको एक ट्रिक बताता हूँ फ्रेंड्स, किसी से भी राजा चलैया यानी कर, देखिए टैक्स, टैक्स किसी से भी मांगता है फ्रेंड्स तो क्या हल्ला गुल्ला चिल्लाने लगता है, ठीक है। तो देखिए किसी से कर मांगता है तो क्या करेगा, चिल्लाने लगेगा, नहीं राजा लोग और ज़्यादा चिल्लाता है। देखिए इसको इस तरह से याद रखें कि देखिए कर सुधार है तो राजा चलैया यानी कि कर अगर जो अमीर आदमी से मांगिएगा, जो राजा आदमी से मांगिएगा तो क्या करने लगा, चिल्लाने लगता है, चोरी करता है, टैक्स का चोरी करता है, साधारण आदमी टैक्स दे देता है। तो इस तरह से याद रखिए। अब देखिए जब भी माइंड में आएगा फ्रेंड्स कि आपका राजा चलैया किससे संबंधित है, तो राजा चिल्ला रहा है, हल्ला कर रहा है, क्यों कर रहा है, क्योंकि उसे कर मांगा जा रहा है। तो इस तरह से कुछ ट्रिक बैठा ले आज आपको हो जाएगा। तो right answer option number C हो गया, राजा चलैया समिति का संबंध किससे, तो कर सुधार से। देखिए फ्रेंड्स मैं एक बात बताऊं, बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं क्या सर मैं आप ही का वीडियो देख रहा हूँ और जो आप पढ़ा रहे हैं क्या वही लड़ जाएगा? तो ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स, एक दो वीडियो देखने से पूरा सिलेबस कवर नहीं होता है। देखिए मान लिया कि मैं आपको पूछा हूँ यहाँ पर फ्रेंड्स आपका राजा चलैया समिति किससे संबंधित है, हो सकता है फ्रेंड्स आपको मल्होत्रा समिति के बारे में पूछ दिया जाए, तो आप समिति का कम से कम 10 से 15 है उसको सभी को कॉन्सेप्ट आपका क्लियर करके रखना पड़ेगा, कौन पूछेगा कोई गारंटी नहीं, ठीक है फ्रेंड्स। ऐसे जो इंपॉर्टेंट है मैं तो जो बार बार एग्जाम में रिपीट होता है वही प्रश्न को देता हूँ, फिर भी फ्रेंड्स कुछ कह नहीं सकते कौन सा सवाल पूछ देगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें। तो ये इसको याद हो गया होगा आपका फ्रेंड्स कि राजा चलैया समिति का संबंध किससे, तो कर सुधार से है। अगला सवाल को लेते हैं। अगला सवाल आपका 19 नंबर सवाल है आपका कि भारत में किसने आमदनी पर कर की शुरुआत की थी? बहुत अच्छा सवाल है। भारत में किसने आमदनी जो इनकम होता था उस पर टैक्स यानी कर की शुरुआत की थी? उन्नीस नंबर सवाल का राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, कौन? जेम्स विल्सन ने की थी। भारत में किसने आमदनी पर सर्वप्रथम कर की शुरुआत की थी? तो जेम्स विल्सन ने। अगला सवाल को लेते हैं, बीस नंबर सवाल कि भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहाँ स्थित है? चलिए फ्रेंड्स फटाफट गेस करें, राइट आंसर क्या होगा बीस का? भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहाँ है? तो ये आपका वाराणसी में पड़ता है। और आलू है जो आलू वाला कहाँ है फ्रेंड्स? आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ पड़ता है? तो शिमला में। ये देखिए आपका ड्राइवर वाला में पूछा गया था, ठीक कहाँ है? ये आपका शिमला में पड़ता है, तो ये भी याद रखिएगा। आलू का जो शोध अनुसंधान केंद्र है जो शिमला में पड़ता है। यहाँ सवाल आपको क्या पूछा गया है कि भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहाँ है? तो आपका वाराणसी में है। चलिए सवाल नंबर 21 को देखते हैं। सवाल नंबर 21 आप लोग के सामने है कि भारत में नमक का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? तो गेस करें फटाफट क्या होगा फ्रेंड्स। तो नमक का जो सबसे बड़ा उत्पादक राज्य हो जाएगा जो इक्कीस नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर सी गुजरात हो जाएगा। सवाल नंबर बाईस को देखें। सवाल नंबर बाईस है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक किसके द्वारा प्रायोजित होते हैं? बहुत अच्छा सवाल। जो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक होते हैं वो किसके द्वारा प्रायोजित होते हैं? बाईस नंबर सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राष्ट्रीयकृत वाणिज्य बैंक। ठीक है, किसके द्वारा? राष्ट्रीयकृत वाणिज्य बैंक। क्वेश्चन का लेवल देख करके आपको समझ में आ रहा होगा फ्रेंड्स कि क्वेश्चन का लेवल बिल्कुल एग्जाम बेस्ड है। सभी प्रश्न को आप लोग जरूर कर जाइएगा और सभी को मैं अपने वेबसाइट पे डाल देता हूँ फ्रेंड्स, वहाँ पोस्ट के रूप में, वहाँ पर जाके पोस्ट के रूप में जब भी मन करेगा आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलिए सवाल नंबर देखिए तेईस को देखते हैं। ग्रेशम का नियम किससे संबंधित है? ग्रेशम का नियम से जरूर एक प्रश्न पूछा जाता है फ्रेंड्स, अगर इकोनॉमिक्स से पूछा जाता है तो। इसके पहले एक प्रश्न मैंने बताया था। अब ये देख लिए ग्रेशम का नियम है जो किससे संबंधित है? तो तेईस नंबर सवाल का राइट आंसर होगा मुद्रा के प्रचलन से। याद रखिएगा जो ग्रेशम का नियम है किससे? तो मुद्रा के प्रचलन से है। अगला सवाल देखिए चौबीस नंबर सवाल, भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण कौन करता है? सवाल नंबर चौबीस का राइट आंसर क्या होगा? तो देखिए भारत में जो गरीबी रेखा का निर्धारण करता है प्रेजेंट प्रेजेंट टाइम में अभी तो कौन? नीति आयोग। अच्छा सवाल है, याद रखिएगा। भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण वर्तमान में कौन करता है? तो नीति आयोग करता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाँ फ्रेंड्स, तो सवाल नंबर 25 देखिए। सवाल नंबर 25 है भारतीय जीवन बीमा निगम अर्थात एलआईसी की स्थापना कब हुई थी? 25 नंबर सवाल का राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, फटाफट गेस करें। तो 25 नंबर सवाल का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना हुई थी। अगला सवाल 26 नंबर सवाल को देखें कि निम्नलिखित में से किस निकाय की स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बेरासी को हुई थी? तो 12 जुलाई उन्नीस सौ बेरासी को किसकी स्थापना हुई थी, डेट के साथ याद रखिएगा, तो ना, अपना नाबार्ड का। 26 नंबर सवाल का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आपका उन्नीस सौ बेरासी तो हर एक को याद रहता है फ्रेंड्स, 12 जुलाई जरूर याद रखिएगा, 12 जुलाई उन्नीस सौ बेरासी को हुई थी। अगला सवाल को लेते हैं। अगला सवाल आपका है कि संसाधन की कमी निम्नलिखित में से किस सिद्धांत से संबंधित है? बहुत अच्छा सवाल है। संसाधन की कमी निम्नलिखित में से किस सिद्धांत से संबंधित है? सवाल नंबर सत्ताईस का जो राइट आंसर होगा friends option number D, option number D नव माल्थुसियन सिद्धांत से संबंधित है। संसाधन की कमी किस सिद्धांत से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर डी नव माल्थुसियन सिद्धांत से संबंधित है। सवाल नंबर अट्ठाईस को देखें। सवाल नंबर अट्ठाईस आपका है कि किस अर्थशास्त्री ने अवसर लागत का सिद्धांत दिया था? बहुत अच्छा सवाल। किस अर्थशास्त्री ने अवसर लागत का सिद्धांत दिया था? अट्ठाईस का right answer option number B होगा, गॉटफ्राइड हैबर हैबरलर ने, ग्रेट गॉटफ्राइड सॉरी गॉटफ्राइड हैबर हैबरलर ने दिया था। किस अर्थशास्त्री ने अवसर लागत का सिद्धांत दिया था? तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर उनतीस को देखें। उनतीस नंबर सवाल, किसने यह सिद्धांत दिया कि जनसंख्या गुणात्मक रूप से बढ़ती है तथा खाद्य आपूर्ति समानांतर रूप से बढ़ती है? टॉप मोस्ट वीवीआई सवाल है फ्रेंड्स, अर्थशास्त्र का ध्यान से याद रखिएगा। अब बहुत अच्छा है कि किसने यह सिद्धांत दिया था कि जनसंख्या है जो कैसा गुणात्मक रूप में बढ़ती है। सभी जानते हैं जनसंख्या जो कैसा बढ़ती है गुणात्मक रूप में, लेकिन जो खाद्य आपूर्ति है वो कैसा बढ़ता है तो समानांतर रूप से बढ़ती है। तो किसने यह सिद्धांत दिया था? तो सवाल नंबर उनतीस का राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? आप लोग सुने होंगे माल्थस के नाम सुने होंगे, ठीक है। माल्थस है जो जनसंख्या संबंधित सिद्धांत दिया था, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी माल्थस। चलिए सवाल नंबर तीस को देखें कि भारत में बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद ने कब पारित किया था? संसद ने कब पारित किया था ये पूछा जा रहा है। तीस का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी, कितना उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। याद रखिएगा भारत में बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद ने कब पारित किया था? तो आपका उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में पारित किया। तीस का right answer option number B हो जाएगा। सवाल नंबर इकतीस को देखें, इको मार्क उन भारतीय उत्पाद को दिया जाता है जो ये पचास बार से अधिक मैं बताया हूँ भी फ्रेंड्स, बहुत बार एग्जाम में रिपीट भी हुआ था। चलिए इसका जवाब फटाफट आप लोग सही करें, सभी का सही होना चाहिए। इको मार्क उन भारतीय उत्पाद को दिया जाता है, आप लोग सोच लिए होंगे फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इकतीस का right answer option number C, पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो, ठीक है, उसी को इको मार्क दिया जाता है। चलिए सवाल नंबर कितना, इकतीस का right answer option number C हो गया। सवाल नंबर बत्तीस को देखें कि प्रधानमंत्री Narendra Modi make in India कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई थी? बहुत अच्छा सवाल है। सभी जानते हैं फ्रेंड्स कि जो आपको पूछता है कि मेक इन इंडिया प्रोग्राम किसने, कार्यक्रम किसने शुरुआत किया, तो आपका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया, लेकिन कब किया फ्रेंड्स? तो बत्तीस का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कितना दो हज़ार कितना में, तो चौदह में शुरू किया था। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा दो हज़ार चौदह। चलिए सवाल नंबर तैंतीस को देखें, तलचर किसके लिए प्रसिद्ध है? ठीक है फ्रेंड्स, तो तलचर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो तलचर कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स, आप लोग हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो तलचर जैसे मैं बता देता हूँ फ्रेंड्स, उड़ीसा में पड़ता है, ठीक है। तलचर है जो उड़ीसा में पड़ता है।
तो किसके लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए में एटॉमिक रिएक्टर, बी में ताप विद्युत केंद्र, सी में भारी जल सन, जल संयंत्र और डी में जल विद्युत उत्पादन। तो क्या होगा, तलचर किससे संबंधित है? तैंतीस नंबर सवाल का इसका right answer option number C हुआ, भारी जल संयंत्र से। ऐसे तलचर है फ्रेंड्स, वहां पर प्रचुर मात्रा में कोयले का भंडार, कोयले के लिए नाम से भी जाना जाता है। अब कभी कभी पूछा जाता है तलचर है ये किस खनिज के लिए जाने जाते हैं, तो कोयला खनिज के लिए जाने जाते हैं, उड़ीसा में पड़ता है। लेकिन वहाँ पर संयंत्र कौन सा लगा हुआ है, तो भारी जल, भारी जल को क्या कहते हैं, डीटीओ कहते हैं, ड्यूटेरियम ऑक्साइड, ठीक है, इसका संयंत्र के नाम से भी जाना जाता है। तो दोनों याद रखिएगा, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है फ्रेंड्स, ठीक है। किस खनिज के लिए, तो आपका कोयला के लिए है, और वहाँ पर क्या है, प्रसिद्ध है किसके लिए, तो संयंत्र में, तो भारी जल संयंत्र के लिए। ऑप्शन नंबर सी तैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर चौंतीस को देखिए, सवाल नंबर चौंतीस आपका है, भारत में लिग्नाइट कोयला का सबसे ज़्यादा उत्पादक राज्य कौन है? तो लिग्नाइट कोयला सबसे ज़्यादा भारत के किस राज्य में पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर गेस करें। ऑप्शन ए में झारखंड, बी में मध्य प्रदेश, सी में उड़ीसा और डी में तमिलनाडु। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लिग्नाइट कोयला, जिसे क्या कहता है, भूरा कोयला भी कहा जाता है। लिग्नाइट कोयला को क्या कहा जाता है, भूरा कोयला। देखिए नोट्स में लिखा हुआ है, नोट्स में आपको लिखा हुआ है, याद रखिएगा फ्रेंड्स कि लिग्नाइट कोयला भारत में सर्वाधिक मात्रा में कहाँ, तमिलनाडु के नेवली, तमिलनाडु के नेवली क्षेत्र में पाया जाता है। इसे भूरा कोयला भी कहा जाता है, जबकि बिटुमिनस को मुलायम कोयला या कोयला या सॉफ्ट कोयला कहा जाता है। तो इसमें कितना जीके हम लोग याद किए फ्रेंड्स, एक तो याद किए कि लिग्नाइट सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है, तो तमिलनाडु में पाया जाता है। तमिलनाडु के कहाँ, तमिलनाडु के नेवली क्षेत्र में पाया जाता है और इसे भूरा कोयला कहा जाता है लिग्नाइट को। और क्या सीखें कि बिटुमिनस, बिटुमिनस को मुलायम कोयला या सॉफ्ट को, सॉफ्ट कोयला भी कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल को लेते हैं, पैंतीस नंबर सवाल कि निम्न में हिंदू वृद्धि दर किससे संबंधित, टॉप मोस्ट VVI सवाल, हिंदू वृद्धि दर किससे संबंधित है, अर्थशास्त्र का अच्छा सवाल है ये। तो देखिए जो हिंदू, हिंदू वृद्धि दर है फ्रेंड्स आपका, वो आपका राष्ट्रीय आय से संबंधित है। सवाल नंबर पैंतीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रीय आय से संबंधित है। सवाल नंबर छत्तीस को देखिए, सवाल नंबर छत्तीस आपका है कि निम्न में से कृष्ण क्रांति, ब्लैक रिवोल्यूशन का संबंध किससे है? चलिए फटाफट गेस करिए, आपका कृष्ण क्रांति किससे संबंधित है। सवाल नंबर छत्तीस, हो सकता है सवाल पक्का पूछ दिया जाए। छत्तीस का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स खनिज तेल उत्पादन से। जो कृष्ण क्रांति है फ्रेंड्स वो खनिज तेल के उत्पादन से संबंधित है, इसलिए option number C correct answer हो जाएगा। चलिए अगला सवाल को देते हैं। सैंतीस नंबर सवाल आपका है कि भारत में किस राज्य में दाल का उत्पादन सबसे अधिक होता है? सिंपल सा प्रश्न, दाल सबसे ज्यादा कहाँ होता है? तो आपका मध्य प्रदेश में होता है, ठीक है, एमपी में होता है। कहाँ होता है आपका? एमपी में होता है। एमपी में सबसे ज्यादा दाल होता है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल को लेते हैं कि भुगतान संतुलन शब्द का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके संदर्भ में किया जाता है? ये भी बहुत अच्छा सवाल है। भुगतान संतुलन शब्द का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके संदर्भ में किया जाता है? अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आयात निर्यात के संबंध में। याद रखिएगा, भुगतान संतुलन शब्द का प्रयोग आयात निर्यात के संदर्भ में किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी अड़तीस का राइट आंसर होगा। सवाल नंबर उनचालीस को देखें कि आर एन मल्होत्रा समिति किससे संबंधित। देखिए फ्रेंड्स, मैं मल्होत्रा का नाम उस समय लिया था, मल्होत्रा संबंधित एक प्रश्न आ गया। जैसे अभी हम लोग ने बताया था आपको राजा चलैया समिति, तो, तो आपको याद हो गया, ट्रिक मैंने बताया था राजा चलैया समिति, यानी कि कर मांगा जाता है तो कर सुधार से, तो कर मांगा जाता है तो राजा लोग चिल्लाने लगता है, तो इस तरह से याद रखिएगा। तो राजा राजा चलैया समिति जो हो गया आपका किससे, तो कर सुधार से हो गया था। आपका आर एन मल्होत्रा समिति किससे संबंधित है, ठीक है। तो इसका मैं भी ट्रिक बताता हूँ, कभी नहीं भूलिएगा। ये हो जाएगा फ्रेंड्स आपका आपका किससे, बीमा क्षेत्र से। उनचालीस का right answer option number A हो जाएगा। आर एन मल्होत्रा समिति है जो किससे है, तो बीमा क्षेत्र से है। चलिए फ्रेंड्स आज से आप ये याद रखिए कि मल्होत्रा जी क्या है आपका एल आई सी के एजेंट है। क्या है, मल्होत्रा जी है एल आई सी के एजेंट है, याद रख कर लें, बिठा लें। और आपको बीमा करवाना है तो किससे कराना है, तो आपका मल्होत्रा जी से करवाना है। तो अब देखिए आज से इस पर सोच के रखिएगा। तो अब कोई भी पूछेगा मल्होत्रा तो मल्होत्रा कहेगा तो आपको बीमा किससे करवाना है, आपको मल्होत्रा जी से। तो इस तरह से याद रखिए आर एन मल्होत्रा समिति आपका बीमा क्षेत्र से है, ठीक है। सवाल नंबर चालीस को देखें, जनगणना 2021 का शुभ अंक क्या है, शुभंकर क्या है, ठीक है। जनगणना 2021 का शुभंकर क्या था, तो राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, चालीस का गेस करें फटाफट। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, प्रगणक प्रगणक शिक्षिका। जो 2011 में जनगणना हुआ था फ्रेंड्स उसका शुभंकर क्या था, तो प्रगणक शिक्षिका, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर इकतालीस को देखें कि वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है। चलिए सिंपल सा सवाल है, हो सकता है पूछ दिया जाए। वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य कौन है, इकतालीस का जो राइट आंसर होगा friends option number D Haryana हो जाएगा। अगला सवाल को देखें, बयालीस नंबर सवाल कि भारत में चौदह प्रमुख बैंकों का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया था। सिंपल सा प्रश्न है फ्रेंड्स, बहुत बार बता चुका हूं, इसका जवाब सभी का सही होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर आप लोग गेस कर लिए होंगे, तो बयालीस का राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। अगला सवाल को लेते हैं, सवाल नंबर तैंतालीस को, कि तैंतालीस नंबर सवाल आपका है कि सरकारी व्यय को नियंत्रित करने वाला मंत्रालय कौन सा है। जो सरकारी व्यय है उसको नियंत्रित कौन करता है, गृह मंत्रालय करता है, वित्त मंत्रालय या कानून या न्याय मंत्रालय या इनमें से कोई नहीं। तो जो सरकारी व्यय है उसको कौन नियंत्रित करता है, कौन सा मंत्रालय, तो वित्त मंत्रालय। तैंतालीस का right answer option number B, ठीक है। अगला सवाल को लेते हैं चौवालीस नंबर की अप्रत्यक्ष कर का भार मुख्यतः किन्हें वहन करना पड़ता है। ये भी टॉप मोस्ट वीवीआई सवाल है। जो अप्रत्यक्ष कर है उसका भार मुख्यतः किन्हें वहन करना पड़ता है, तो चौवालीस नंबर सवाल का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपभोक्ताओं को करना पड़ता है। जो अप्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष कर है उसका भार मुख्यतः उपभोक्ताओं को वहन करना पड़ता है। ऑप्शन नंबर डी चौवालीस का राइट आंसर होगा। सवाल नंबर पैंतालीस, सवाल नंबर पैंतालीस, जवाहर रोजगार रोजगार योजना कब शुरू की गई थी? पैंतालीस नंबर सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अठारह उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। जवाहर रोजगार योजना कब शुरू की गई थी? उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में की गई थी। सवाल नंबर छियालीस को देखें, मेक इन इंडिया कार्यक्रम का लोगो क्या है? अभी मैंने बताया था फ्रेंड्स, मेक इन इंडिया का शुरुआत कब हुआ था? दो हज़ार चौदह में नरेंद्र मोदी ने किया था। उसका जो मेक इन इंडिया कार्यक्रम उसका लोगो क्या है? चलिए फटाफट देखिए, मेक इन इंडिया का लोगो।
आपका छियालीस का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स क्या शेर, option number B correct answer हो जाएगा। सवाल नंबर सैंतालीस को देखें कि आरबीआई द्वारा रुपया पचास, ठीक है, पचास रुपया के मूल्य के नोट के पीछे निम्नलिखित में से किसका चित्र छुपा हुआ है? तो नोट आप लोग देखे होंगे फ्रेंड्स, तो आप लोग को याद भी होगा सैंतालीस का कि जो आरबीआई द्वारा पचास रुपया का नया नोट जारी किया गया उसके पीछे में किस, पीछे में किसका चित्र है? सैंतालीस नंबर सवाल का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, हंथी का पत्थर से बना रथ, हंथी सॉरी हम्पी का पत्थर से बना रथ, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा कितना, सैंतालीस का। चलिए सवाल नंबर अड़तालीस को देखते हैं कि किस भारतीय राज्य में सबसे अधिक हवाई अड्डे हैं। चलिए इसका आंसर सबको पता होना चाहिए, सबसे ज़्यादा हवाई अड्डा कहाँ है? अड़तालीस का, अड़तालीस का जो राइट आंसर होगा friends option number A, Gujarat में जो सबसे ज़्यादा हवाई अड्डा है। अड़तालीस का right answer option number A हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर उनचास को देखते हैं। उनचास नंबर है किस भारतीय योजना का उद्देश्य, भारतीय योजना यानी भारतीय पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य अधिक तीव्र, अधिक समावेशी और सतत वृद्धि है। बहुत अच्छा सवाल है फ्रेंड्स, आपको ये सवाल पक्का पूछा जाएगा। तो कौन सा पंचवर्षीय योजना का है? तो सवाल नंबर जो आपका उनचास है राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बारहवीं पंचवर्षीय योजना का है। जहां जो अधिक तीव्र रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स, कंफ्यूज नहीं होना, ध्यान दीजिएगा, अधिक तीव्र रहेगा और अधिक समावेशी रहेगा तो आपको, आपको बारहवीं पंचवर्षीय योजना हो जाएगा। तो किस भारतीय पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था अधिक तीव्र, अधिक समावेशी और सतत वृद्धि? तो ऑप्शन नंबर डी बारहवीं पंचवर्षीय योजना। इस वीडियो को लास्ट सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स कि मिश्रित अर्थव्यवस्था से क्या अभिप्राय है। चलिए हो सकता है पूछा जाए। तो देखिए मिश्रित अर्थव्यवस्था में क्या होता है कि सरकारी और निजी क्षेत्र दोनों का सह अस्तित्व होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मिश्रित अर्थव्यवस्था से क्या अभिप्राय है? तो option number B is correct answer. ठीक है, एक बार फिर से देख लीजिए, लास्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मिश्रित अर्थव्यवस्था से क्या अभिप्राय है? तो सरकारी और निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व को ही क्या कहते हैं, मिश्रित अर्थव्यवस्था कहते हैं। तो देखिए ये आपका इकोनॉमिक्स का Master video था फ्रेंड्स, ठीक है। इसमें हमें जो इंपॉर्टेंट लगा फ्रेंड्स उसको मैं सिलेक्ट करके आप लोग को ये क्वेश्चन प्रोवाइड कराया और ये सभी प्रश्न को आपको वेबसाइट पर भी थोड़ा देर में प्रोवाइड करवा दूंगा फ्रेंड्स, ठीक है। और जो लोग वेबसाइट को सब्सक्राइब नहीं, देखिए जब वेबसाइट पे जाइएगा फ्रेंड्स आप लोग तो वहाँ पर सरस्वती माता का फोटो आता है, उसको तो वहाँ पर आप सब्सक्राइब कर कर करके जो अलाउ का बटन रहता है उसको दाब दीजिएगा। तो जिस तरह से यूट्यूब में नोटिफिकेशन जाता है फ्रेंड्स, उसी तरह से मैं जब भी कोई नया पोस्ट लिखूंगा तो आपका वेबसाइट का नोटिफिकेशन भी आपको वहाँ पर पोस्ट का नोटिफिकेशन जाएगा, तो आप लोग जरूर उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स आपको साढ़े आठ बजे फिर मिलता हूँ मैं आप लोग को लाइव क्लास में, ठीक है। चलिए सभी को देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।